हलो दोस्तों रादे रादे आप सब लोग कैसे हैं उम्मीद कर रही हूं कि आप लोग भी ठीक होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे तो आज मैं चलने हूँ मानिया के बालों की कटिंग करने क्योंकि मानिया की बाल बहुत बड़े हो गए थे उचे नीचे और गर्मियां बहुत बढ़ गई है तो इसके बालों की कटिंग की जाए तो आप देख सकते हैं बिलकुल कटवाना नहीं चाहरी थी पहले देखे होंगे वीडियो में कितने आसानी से बाल कटिंग करवा रही ह तो और बहुत मुस्किल से मैंने काटा था उसका बाल लेकिन फिर भी अच्छे कट गहे थे आप देख कि yogurt इस कि जरूर की कैसा लगा था आपको बालों की कटिंग करस्स के बाद मैंने इसको नह लाए मानिया की बाल करो, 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 मानिया की बाल करो कितने अच्छे बाल कटिंग हो गए मान्या के पीछे से भी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बाल कटिंग हो चुके हैं नहाद हो लिया है मान्या ने बहुत अच्छी लग रही है खुस हो गई है अच्छे लगते हैं गर्मियों में च्छोटे च्छोटे बाल नहीं लग और चार वजे का टाइम है, तो मैं कपड़े पहले उतार के ले जाओंगे नीची, उसके बाद नीचे भी काम पड़े हुए है, उसको मैं करूंगे, मैं सब्जी उगरत हो के आ गई हूँ, अम मैं जाओंगी तो कट करके उसको छोकाँगी, तो अब चल रही हूं मैं नीचे, तो काफी कपड़े हो जाते हैं तो इदर मेरा दूद उबल चुका है साम खेड़ा है अब मैं इसको ढग दूगी और ऐसी ही रखूँगी अब मैं चल नहीं हूँ इदर मेरी सब्जी भी छौब दिया है मैंने और उसके बाद चार पांट बज़े के करीब इच्छाय वगर देने के बाद तुरंट मैं सब्जी भी कट्टके छौब देती हूं दूद बगर वाल वाल के सब्द देती हूं क्योंकि उसके बाद फोड़ा टाइम बच जाता है तो इससे मेरा और भी काम हो जाता है इदर मैंने आटा भी मड़के रख दिया है तो आम देख सकते हैं इंदर मान्या कोकर उसको देखके डर रही है दिखा रही है तित्ती है तित्ती बोलती है उसको